हालो फ्रेंट्स मॉनिका दिस साइड आज हम लोग करेंगे फॉनेटिक्स एंड प्रननसेशन इन जर्मन कि जर्मन में शब्द कैसे बनते हैं या उनको कैसे बोला जाता है और इससे पहले हम लोगों ने किया था एल्फाबेट्स इन जर्मन बेसिकली जो हम यह सीरीज कर रहे वो एवन लेवल की कर रहे हैं तो एवन लेवल का आज लेसन नंबर टू करेंगे आउश्प्राखा और प्रननसेशन इन जर्मन और वन जो लेसन वन है वो हमने किया था अल्फाबेट्स इन जर्मन और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देती हूं अगर फर हम शुरू करते हैं तो हमारी जर्मन की मात्राएं क्या होती हैं वोवल्स क्या होते हैं हमने अल्ड़ी डिसक्स किये थे आ, ई, ओ, उ, एंड ए, यह हमारा आ, यह हमारा ए, यह हमारा ओ, यह हमारा उ, एंड यह हमारा ए, यानि कि आप कॉंसोनेंट के साथ मिलेगे, मिलेगा तो क्या sound करेगा, suppose यह है तो अगर मैंने इसको यह लिखा तो यह क्या होना चाहिए आपके recording, अब आपका दिमाग यह करेगा कि यह तो हमने बे पड़ा था और यह आप पड़ा था, तो यह तो बे आओना चाहिए No, यही mistake होती है यह actually इस letter का नाम बे है, बट यह sound ब की निकालता है इस letter का नाम बे है जैसे उस योट, जे क्या होता है यहाँ पर योट होता है, इस letter का नाम योट है, लेकिन यह sound य की निकालता है, तो ऐसे ही यह sound ब की निकालता है, तो ब में आ मिला तो क्या हुआ, बा पर हट्य पर्ए हैं यह मात्रा आंट यह साउंड निकालेंगे यह निकालेंगे जो यह क्टि उटर का नाम बे ग्रेंगि निकालेंगे तोफर-पर-इक्जामपल मैंने यह लग ब्लब, यह क्या हुआ वह,UM में ओ मिला ऑ बो यह क्या हुआ बे जैसे मैंने इस मिलाया म ए मि मो मु एंड मे से वोवल की वज़ेसे सांड निकलेगा इनकी वज़े से sound निकलेगा, इसके अपना, इस letter का नाम है, लेकिन ये sound म की निकालेगा, बोला इसको M जाता है, लेकिन sound ये म की निकालेगा, और म म में A मिला तो म, म म में E मिला तो मी, मो, मू and मे, राइट, यानि कि vowels पे depend करता है कि हमें बोलना क्या है, तो for example जैसे मैंने ल नाम है, लेकिन इसको बोलेंगे हम या, क्योंकि मैंने इसका बतायाता है, इसकी sound या निकलती है, तो या में A मिला, तो यह गया, तो यह या हो गया, for example, जैसे मैंने इंग्लिश में पूछा, इसको क्या बोलते है, इंग्लिश में बोलते हैं, इसको cat, right, but मैं बोलते, इस letter का नाम c है, तो यह सैट होना चाहिते है, टेकनिकली, तो वह इसलिए है, क्योंकि इसको sound का निकलता है, letter का नाम c है, right, ऐसा letter का नाम y है, लेकिन sound इसकी या निकलती है, या में A मिला, या ओगया, जैसे कि मैंने ये लिया, तो यह हमारा for है, letter का नाम फाउ है लेकिन sound इसकी क्या निकिलती है? F तो F में A मीला तो यह हो गया Fa क्या हो गया यह? Fa तो ऐसे ही हमारे और वर्ट होसकते हैं यह हो गया पा यह हो गया हमारा भा यह हो गया दा तो यह हमारे स्रफ वावल्स पर डिपेंड करेगा sound sound तो यह आब आपको समझ में आ गया हो गा लाइक हिंदी जैसे कि दूस wissen होता है वैसे यह आ पर हुआ ओके आप करते हैं अगर आपको आइड का कउम्बिनेशर्न दिखता है कहीं पर आइड का combination दिखता है तो यह i sound करेगा क्या मैंने बोला मैंने आपको यह बोला कि कि मैंने यह बोला अगर i e का आपको combination मिलेगा तो यह करेगा और i i का combination मिलेगा तो यह i sound करेगा बस इसको रट लेना है कि इस combination में क्या होगा और अगर इसको और असान तरीके से देखना है तो अगर देखो पीछे वाले letter को हम क्या बोल रहे हैं पीछे वाला जो letter है फॉर एक्जांपल यह है यह क्या है मारा इंग्लिश में इंग्लिश में बोलते तो देखो इसको इंग्लिश से उल्टा होता है तो यह इसके pattern को हम E पढ़ते हैं, इसको I पढ़ते हैं, राइट, अच्छा, दूसरा में rule क्या है, दूसरा rule ये कहता है, अगर S के साथ, suppose, अगर S के साथ कोई vowel मिलता है, तो ये ZA साउंड करता है, और ZA के साथ कोई vowel मिलता है, तो ये ZA साउंड करता है, मतलब इसमें उल्टा होत अगर वोवल का कॉम्बिनेशन मिलेगा तो यह उल्टा साउंड करेगा, अभी मैं example भी दूंगे तो आपको समझ में आजागा, तो मैंने क्या बोला? अगर S के साथ कोई वोवल आता है, इनमें से कोई भी वोवल आता है, तो जा साउंड करेगा और जा के साथ कोई भी वावल मिलता है तो क्या साउंड करेगा, साउंड करेगा, लिर 이 ने आपको दिया यह word तो अभी हमने उपर क्या सीखा है? हमने उपर सीखा है इसके combination को हम E पढ़ते हैं फेलों पीछे वाला वर्ड ए पढ़ते हैं तो और सा के साथ सेन सेन इसको क्या पढ़ेंगे इसको पढ़ेंगे सेन Jay به के साथ a say मिलो तो सा होंगा और यह एक ही मात्रा होती है तो यह हो गया सेन शुषमीता सेन लाइक तो ऐसे हम पढ़ेंगे इसको और एक एक इसांपल देती हूं जैसे यह है यह के काम्बिनेशन हुँ는 क्या है विंपवल मिलता है तो सा पड़ते तो इसको क्या पढ़ेंगे यह एह का combination I है तो यह E हो गया और यह F है तो इसको क्या बढ़ेंगे fear last में अगर आ रहे हो तो हम अर पढ़ते हैं उसको एर हमने सीखा भी था तो fear right तो यह हमारा combination है कि अगर आपको यह दोनों दिखें तो यह E पढ़ेगा और अगर आपको यह दिखे तो यह I साउंड करेगा और S के साथ vowel तो जा सांड करेगा और जा के साथ मादब Z के साथ कोई वोवल दिखे तो यह ipl si sound करेगा अगर मैं हिंदी में लिखों तो यह नुकता वाला sound करेगा और ये शा sound करेगा, right ये आपको समझ में आ गया हुआ तीसरा pattern है ये जो CH है ये जो CH है ये कई जगा खा sound करता है और ये कई जगा शा sound करता है तो अब आपका question उड़ता है कि कहां हमें खा बोलना है, कहां हमें शा बोलना है तो अगर A, O, U, A, O, U या A, U के साथ CH मिलता है तो हम इसे खा पढ़ेंगे right for example मैंने लिखा यह तो इसको क्या पढ़ते हैं इसको तो आ पढ़ते हैं तो यह खा हो गया तो आक्ट क्या पढ़ेंगे इसको आक्ट क्योंकि मैंने यह बोला A, O, U या A, U के साथ अगर आपको CH दिखेगा तो हमें खा पढ़ना है right तो यह आक्ट हो गया तो और example जैसे मैंने लिखा यह तो यह क्या हो गया यह नाक्ट यह क्या हुआ यह हुआ यह देखो A, U, AUK आउक मतलब also, तो अगर A, O, U या A, U के साथ CH दिखेगा, तो हम इसको खा पड़ेंगे, क्या पड़ेंगे, खा पड़ेंगे, तो CS दिखेगा, तो हम इसे खा पड़ेंगे, right, अब एक और लेते हैं, यानि कि इसके अलावा जो मिलेगा, तो वो शा हो गया, for example, मैंने ये लि अच्छा कुछ जगा क्या होता है, इसको खा ही पड़ा जाता है, लएक कुछ लोग इसको एक खोडते हैं, तो वो ऑस्ट्रिया में बोला जाता है, यानि कि आपका, ऐसा नहीं कि आप गलत जर्मन बोल रहें, यह यह है कि जैसे कि अगर मैं हिंदी में बात करू, तो हिंद बर खुण बोला जाता है, तो कुछ जगह यह जल सके तो हमखड़ पड़ा जाता है, थास फैसे जाता है, यहां पर यो बलिम बॉलीजाती है तो वहां पर यह शी पड़ा जाता है तो है कि में आपको क्या बताया है कि अगर इसके अलावा आपको यह दिखे डापको यह शह प्रना क्यों ग्याप्र वार कि शेके पर ग। मैं highlight कर देती हूं यही हो गए, यानि कि CH को कई जगा खा पड़ते हैं, कई जगा शा पड़ते हैं, next pattern, next यह कहता है, कि अगर आपको कहीं EU का combination मिले, तो इसको O sound करेगा, तो यह O sound करेगा, and T, S, C, H का combination मिले, तो यह CH sound करेगा, मतलब यह पूरा 4 letter आपको दिखे हैं, तो यह CH sound करेगा, तो for example, जैसे कि मैंने बोला यह, तो आप इसको क्या पड़ेगा, यह तो O है, तो यह ना में O मिला तो क्या पड़ेगा, इसके 9, तो यह हो गया 9, 9 होता है 9, और ऐसे ही 9, 9 मतलब new, अच्छा, यह हो गया CH, यह हो गया O, तो यह क्या हो गया, Deutsch, Deutsch होता है German, मतलब, जर्मन को German में Deutsch बोलते है, जर्मन को Deutsch बोला जाता है, जर्मन में, तो यह Deutsch हो गया, तो यह O और CH, एक पैटन आपका यह हो गया, अच्छा एक लेटर और देती हूं मैं एक वर्ड और देती हूं जैसे मैंने बोला यह अब इसमें तीनों ही डिफेरेंट आ गए तो यह इसके कॉंबिनेशन को चा पड़ते हैं इसको यू पड़ते हैं और इसको सर पड़ते हैं डबल ऐसे तो इसको हम क्या पढ़ेंगे च्यूस च्यूस लाइक जैसे हम आइस्क्रीम को क्या करते हैं आइस्क्रीम को चूसते हैं इसको चूसना नहीं इसको च्यूस करना है च्यूस उमल B में है कि जो बोलते हैं वही लिखते हैं और वही वैसे ही बोला जाता है तो इसमें complicated नहीं है कि जो हमने pattern सीख लिया है जो हमने ये चीजे सीखी है अगर इसी को हम follow करते हुए बोलेंगे reading करेंगे तो आप असानी से read कर पाएंगे ये हिंदी की तरह है यानि कि अगर जो मात पर मिल जाएगा और पहां से आप contact कर सकते हैं thank you very much please do like comment and share क्योंकि आप लोग अगर share करते हैं comment करते हैं तो एक motivation मिलता है कि मुझे और वीडियो बनानी चाहिए and मैं try करूंगी कि मैं वीडियो every Wednesday and Sunday डालू और ये even का pattern इस तरह से चलेगा thank you very much अगर बनानी बनानी तो is और जो की आपका क्या झाया मात मिल जाओ और एक है जाएगा वीडियोर ये छो दो काना थी प्लूद है जाज जए जाएगा वें उत्याओता है जा प्लूद नाएगा अर वे प्लूद दो शुड़ावादा जिए खी लिएगा जाएगा तरह से